हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रशांत शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel yoga with Prashant पर। फ्रेंड्स, आज हम चर्चा करेंगे बंदों के बारे में कि बंद क्या होते हैं और यह कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं बंद का क्या अर्थ होता है। बंद का अर्थ होता है रोक लगा देना या फिर ताला लगा देना। इसमें बंदों के अभ्यास में हम शरीर के विशेष भाग में ऊर्जा के प्रवाह को रोक देते हैं और जब बंद को खोला जाता है तो शरीर से ऊर्जा का प्रवाह अधिक तेज़ी के साथ होता है और ऊर्जा अधिक तेज़ी के साथ प्रवाहित होती है। इसको हम कुछ इस प्रकार से समझेंगे उदाहरण के रूप में, जैसे किसी पानी के पाइप को हम कुछ समय के लिए दबा दें या फिर रोक दें तो पानी का प्रवाह रुक जाता है और उसको कुछ समय के बाद खोला जाए तो वह अधिक वेग के साथ आगे प्रवाहित होता है। ठीक उसी प्रकार बंदों में भी ऐसा ही होता है। और सुषुम्ना नाड़ी के प्रवाह में अवरोध उत्पन्न करने वाली जो ग्रंथियां होती हैं उनको खोलने का काम भी बंध के द्वारा किया जाता है। फ्रेंड्स, बंधों के प्रकार, बंधों के प्रकार चार होते हैं। सबसे पहले जालंधर बंध, उसके बाद उड्डियान बंध और तीसरा मूल बंध और चौथा होता है महाबंध। ये चार प्रकार के बंध होते हैं। तो हम अपनी वीडियो में आज अभ्यास करेंगे जालंधर बंध के बारे में कि जालंधर बंध क्या होता है। फ्रेंड्स, जालंधर बंध का अर्थ होता है गले में लोक लगाना यानी कि ताला लगाना। जो हमारे शरीर में नस और नाड़ियों का जाल होता है वह गले के आसपास से गुजरती हैं, इसलिए उनको ताला लगा दिया जाता है, लोक लगा दिया जाता है, इसलिए इसको जालंधर बंध कहते हैं। इसी को हम चिन्ह बंध भी कहते हैं। और जो हमारे सिर में नस और नाड़ियों का जाल होता है, वात की जो नस और नाड़ियाँ होती हैं उनका शोधन इसी के द्वारा किया जाता है और उसी से हमारे शरीर का संचालन होता है। हमारे शरीर में बहत्तर हज़ार नस और नाड़ियाँ होती हैं, उन्हीं को शोधन करते हैं, इसलिए इसको जालंधर बंध कहते हैं। फ्रेंड्स, ऐसा भी माना जाता है कि जालंधरी पाद नामक ऋषि ने इसको पहली बार किया था और उन्हीं के नाम पर इसका नाम पड़ा। हठ प्रदीपिका और घेरंड संहिता में भी इसका वर्णन हमें खूब देखने को मिलता है। ऐसा भी मानते हैं कि यह मौत के जाल को रोक देता है, क्योंकि जब इसमें लोक लगाया जाता है गले में तो नस और नाड़ियाँ में रक्त का प्रवाह रोक दिया जाता है, ऊर्जा का प्रवाह रोक दिया जाता है और धीरे-धीरे जब इसको खोला जाता है तो हमारे शरीर में ऊर्जा का प्रवाह अधिक तेज़ी से होता है और हमें मृत्यु का भय खत्म हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आइए अभ्यास करते हैं जालंधर बंध का।
जालंधर बंध का अभ्यास करने के लिए आपको सबसे पहले किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठ जाना है। सुखासन, पद्मासन या फिर वज्रासन में भी आप बैठ सकते हैं। तो हम पद्मासन में इसको करते हैं। सबसे पहले धीरे धीरे आप पद्मासन लगा लेंगे। इसके लिए आप हमारी स्पेशल वीडियो भी देख सकते हैं। पद्मासन लगाने के बाद अपने आप को शांत कर लेना है, हाथों को इस प्रकार से रख लेना है और गर्दन और कमर को बिल्कुल सीधा रखना है और कुछ समय के लिए आप सामान्य श्वास लेंगे जालंधर बंध करने से पहले। इसके बाद अपने दोनों हाथों को उठाते हुए दोनों पैरों पर ज्ञान मुद्रा में रख लेना है और धीरे धीरे श्वास का पूरक करते हुए, यानी कि श्वास को भरते हुए अपनी ठोड़ी को अपनी छाती से लगाना है। आप देखेंगे किस प्रकार से छाती पर लगाएंगे ठोड़ी को, धीरे धीरे श्वास भरेंगे। यहाँ पर आप आंतरिक कुंभक करेंगे, श्वास को अंदर ही रोक देना है,
धीरे से जालंधर बंध लगाना है। अब जालंधर बंध धीरे धीरे खोलते हुए
धीरे धीरे श्वास को बाहर छोड़ देना है। आप इसको तीन से चार बार कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, एक बार और इसका अभ्यास करते हैं। आपको श्वास भरना है धीरे धीरे और जालंधर बंध में आ जाना है।
यहाँ पर आप यथासंभव अपनी कैपेसिटी के अनुसार आंतरिक कुंभक कर सकते हैं। आपको ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं करनी। धीरे से बंद को खोलते हुए
श्वास का रेचक कर देंगे, यानी कि श्वास को बाहर छोड़ देंगे और सामान्य अवस्था में आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यह था जालंधर बंध का अभ्यास। आप इसको धीरे धीरे से ही करें, आप इसमें बिल्कुल भी ज़बरदस्ती ना करें, आपको इससे हानि हो सकती है। तो फ्रेंड्स, धीरे धीरे से इसका अभ्यास करें।
तो आइए फ्रेंड्स, जानते हैं जालंधर बंध के कुछ लाभों के बारे में। यह हमारे शरीर पर क्या कार्य करता है। सबसे पहले बात करते हैं प्राणवायु का संचारण यह अच्छे से करता है। इसके साथ साथ गर्दन की मांसपेशियों में रक्त का प्रवाह अच्छे से हो जाता है, जिससे धीरे धीरे गर्दन का दर्द समाप्त होने लग जाता है और मन की दृढ़ता को भी बढ़ाता है। इससे हमारा मन मजबूत हो जाता है। जो लोग घबराते हैं उन्हें यह ज़रूर करना चाहिए ताकि मन की दृढ़ता बढ़ जाए। और इसके साथ साथ जिन लोगों को मृत्यु का भय रहता है, यह मृत्यु के भय को समाप्त कर देता है, क्योंकि जब हम इसको करते हैं तो हमारी जो नाड़ियाँ होती हैं उनको लॉक कर दिया जाता है, जिससे धीरे धीरे मृत्यु का भय समाप्त हो जाता है। इसके बाद जिन लोगों को कंठ की समस्या होती है, यानी कि गले में प्रॉब्लम होती है, उनको यह ज़रूर करना चाहिए ताकि धीरे धीरे आवाज़ सुरीली बन जाए और कंठ की समस्या धीरे धीरे समाप्त हो जाए। कुछ लोगों को टॉन्सिल्स की समस्या होती है, वह भी धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। इसके साथ साथ जिन लोगों को गुस्सा ज़्यादा आता है उनका स्वभाव यह शांत कर देता है, धीरे धीरे व्यक्ति शांत स्वभाव वाला हो जाता है। इसके बाद जिन लोगों के मस्तिष्क, कान, नाक और गले में प्रॉब्लम रहती है उनको यह धीरे धीरे समाप्त कर देता है और प्रजनन अंगों को भी यह ठीक करने में हमारी मदद करता है। इसके बाद जिन लोगों को पैराथायराइड या फिर थायराइड ग्लैंड्स में कुछ प्रॉब्लम है, उनको थायराइड की समस्या है धीरे धीरे समाप्त हो जाती है, क्योंकि थायराइड और पैराथायराइड जो ग्लैंड्स होते हैं उनकी एक्सरसाइज होती है, इसको करने से तो धीरे धीरे समस्या समाप्त हो जाती है। इसके साथ साथ कुछ लोग जिनकी रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है तो इसको करने से वहाँ पर धीरे धीरे खिंचाव आता है, वहाँ की एक्सरसाइज होती है तो धीरे धीरे रीढ़ की हड्डी का दर्द समाप्त हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थे इसके कुछ लाभ। मैं उम्मीद करता हूँ आप इन सबको अपने जीवन में अपनाकर इसका लाभ ज़रूर लेंगे और अपने जीवन को कुशल बनाएंगे, मंगल बनाएंगे। तो आइए फ्रेंड्स, जानते हैं जालंधर बंध का अभ्यास किन सावधानियों में हमें करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं जिन लोगों के गले में ज़्यादा दर्द है उनको इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए, और इसके साथ साथ जिन लोगों को गले में सूजन रहती है, स्वेलिंग रहती है, उन्हें भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे प्रॉब्लम बढ़ सकती है। इसके साथ साथ ज़बरदस्ती तो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी, यह हम सभी आसन और प्राणायाम में भी बताते हैं कि आपको ज़बरदस्ती नहीं करनी। इसके साथ साथ जिन लोगों को सर्वाइकल की प्रॉब्लम है उन्हें भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे सर्वाइकल का दर्द ज़्यादा बढ़ सकता है और आप परेशान हो सकते हैं। इसके साथ जिन लोगों को सर्दी या जुकाम की प्रॉब्लम है उन्हें भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे भी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ आप इन सावधानियों को ध्यान में रखते हुए ही इसका अभ्यास करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं और नई नई वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।